नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। UP PCS 2017 के मेंस के लिए लगातार मैसेज आ रहे हैं मेरे पास और कमेंट भी आ रहे थे, तो उसके लिए न्यूज़ अभी तक यही है कि पहली बात तो आप लोगों की तरफ से यूनिटी नहीं दिखाई गई, लोग नहीं गए वहाँ पे, इतनी अपील करने के बाद भी आप लोग नहीं गए, तो फिर भी गए थे 80-90 लोग गए थे करीबन, ठीक है। और अभी आज पूरे दिन जो भी हमारे लोग हैं, जैसे उत्कर्ष जी, वेद पांडे, सतीश और कौशल सिंह जी, सभी लोग लगे रहे और भी उनके साथ काफ़ी लोग थे, यही लोग लगातार काम कर रहे हैं अभी तक। बाकी कुछ लोग तो ऐसे हैं कि वो ज़बरदस्ती आपस की लड़ाई करने के चक्कर में, आपस की जीत करने के चक्कर में ऐसी पॉलिटिक्स कर रहे हैं कि स्टूडेंट का लॉस हो जाए पूरा। लेकिन फिर भी जो हमारे जितने भी प्रतिनिधि हैं वहाँ पे गए थे और पूरी बातचीत हो गई है आज। जो भी बीजेपी के जैसे यूपी के IT minister हैं उनसे भी बात हुई है और पूरी बात मतलब बहुत दूर तक गई है, अमित शाह तक भी बात पहुंचाई गई है कुछ लोगों द्वारा। कल जो है हमारे एक प्रतिनिधि हैं ब्रजेश पाठक जी से मिलेंगे और योगी जी तक बात पहुंचाई जाएगी, योगी जी से मिलेंगे मतलब वो उनको मिलवा देंगे चीफ मिनिस्टर से, उसके बाद ही पता चलेगा फाइनली। और अगर ये देखिए पॉसिबिलिटी तो है 90% से ज़्यादा कि ये टलेगा, ठीक है। और इसका notification कल रात में आ जाना चाहिए, क्योंकि notification वाला बहुत ज़्यादा प्रेशर है। अब तो 10 दिन बचे हैं, तो अगर ये नहीं भी, अगर देखिए इन लोगों ने नहीं किया तो फिर 2017 वाला मेंस का भी वही हाल होगा, क्योंकि मेंस तो करा लेगा आयोग, लेकिन फिर जो हाई कोर्ट में रिट्स पड़ेंगी उन, उनकी वजह से फिर ये मेंस बर्बाद हो जाएगा, मतलब समझ रहे हैं आप बात ये, क्योंकि 2016 वाला भी ऐसे बर्बाद हो गया है। जब कोर्ट में केस चल रहा है तो फिर मेंस कराने का कोई तुक भी नहीं बनता है, क्योंकि अभी जो भी पिटिशनर हैं फिर वो लोग फिर से जाएँगे, और मान लीजिए जिन लोग के भी एक नंबर से कम थे वो लोग भी जाएँगे अब, ठीक है। तो ये वाली बात है, और मतलब कोर्ट में ये लंबा खींच सकता है। 2016 जैसे बर्बादी हुई तो वैसे ही 2017 भी आयोग बर्बाद कर देगा। आयोग अपनी जिद के चलते स्टूडेंट के साथ गलत करने पे पूरी तरह से मंजूर है ये, अ, मज-, मतलब पूरी तरह से उसने डिक्टेटरशिप दिखा दी है ये। और कुछ लोग अपने निजी स्वार्थ के चलते स्टूडेंट के साथ, मतलब एक दूसरे की दो गुट है आपस में, एक, एक गुट काम कर रहा है दूसरा काम नहीं कर रहा है, वो इनको नीचा दिखाने के लिए स्टूडेंट के साथ गलत करने को राजी है। और दूसरी बात ये भी है कि योगी जी को भी ये समझना पड़ेगा कि आयोग में बहुत बड़े स्तर पर रिफॉर्म की ज़रूरत है, वरना 2016 जैसे आपने अपर पीसेस किया बर्बाद, 2017 करने जा रहे हो आप, फिर 2018 आपने प्री की डेट दे दी, छः महीने तक मेंस की डेट ही नहीं दी है, ये क्या चल रहा है ये सब? और कैलेंडर आपने छः महीने का दिया है, आपने मेंस की डेट ही नहीं दी है, अभी तक कुछ सिलेबस आया नहीं है, मतलब पता नहीं कैसे आयोग काम कर रहा है। एक UPSC है देखिए, एक दिन पेपर हुआ, एक साल का पूरा उन लोगों ने कैलेंडर दे दिया। ये बनने को तो कह रहे हैं कि UPSC की बराबरी कर लेंगे, लेकिन कैसे बराबरी करोगे आप?
आपका ये देख रहे हैं सिस्टम कैसा चल रहा है, और ये सब चीज़ें योगी जी को ये बहुत जल्दी समझ में आना पड़ेगा। ये बात नहीं समझ में आएगी तो फिर 2019 तो है ही इलेक्शन, फिर आप लोगों के हाथ में भी है सब कुछ। तो ये सब चीज़ें जितनी जल्दी होगी, सरकार अगर स्टूडेंट के साथ ऐसा खिलवाड़ करने की कोशिश करेगी तो स्टूडेंट भी ऐसे शांत नहीं बैठेंगे। और मतलब बात तो ये है ना कि समझ में तो आनी चाहिए ना स्टूडेंट की बात, और बात बहुत ज़्यादा है ये, मतलब ये प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं कि एग्ज़ाम रुकवाने वाली बात है, प्रॉब्लम ये है कि पूरे सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, अकाउंटेबिलिटी लाई जाए, और जो एग्ज़ाम है वो उनका पूरा एक प्रोसीजर होना चाहिए कि आप तीस दिन पहले आपका ये नोटिस आएगा, आप बीस दिन पहले एडमिट कार्ड जारी करोगे, ऐसे पूरे एक सिस्टम होना चाहिए कि आप इत-, इस दिन इतने दिन पहले स्कीम करोगे। ये थोड़ी ना कि आयोग के जो अध्यक्ष जी हैं उनका जब भी मूड आए एकदम से कुछ कर दें। अभी ऐसा ही हुआ है क्योंकि उन्होंने आश्वासन दिया था खुद कि जुलाई के एंड तक होगा, और फिर उनका पता नहीं क्या ऐसा मूड आया कि उन्होंने अठारह जून को स्कीम पब्लिश करवा दी। तो योगी जी देखिए कितनी जल्दी बात मान लेते हैं। वैसे नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा उम्मीद है कि कल बात मान ली जाएगी और notification आ जाएगा और एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन पोस्टपोन करवाने का किसी का कोई ऐसा वो नहीं है एम। मेन एम क्या है कि पूरे UP PCS सिस्टम में रिफॉर्म होना चाहिए और 2016 वाला रिजल्ट भी जल्दी आना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो वहाँ पे एस्पिरेंट है बहुत परेशान है। उसके रिजल्ट का कह रहे थे पहले मई के एंड तक आ जाएगा, अब कह रहे हैं जून के एंड तक आ जाएगा, फिर जून ख़त्म हो जाएगा तो कह रहे हैं जुलाई के एंड तक आ जाएगा। मतलब समझ ही नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है। सीबीआई की जांच का आखिर नतीजा निकलेगा कब, कब तक चलेगी ये, ठीक है। और 2017 वाला फिर कब होगा? तुक तो यही होता है वैसे कि 2016 का आप पहले फाइनल रिजल्ट दे दो, फिर 2017 वाला कराते हो, फिर 2018 वाला कराते। लेकिन वही है, एक के ऊपर एक सब लदते जा रहे हैं। 2016, 17, फिर 18, मेंस का कुछ पता नहीं है, और सब में कोर्ट केसेस, डेढ़ सौ क्वेश्चन बना नहीं पा रहे हैं, मेंस बनाएंगे पूरा UPSC की तरह। तो ये सब चीज़ें चल रही हैं। बहुत बड़े स्तर पे बदलाव की ज़रूरत है। लोअर पीसीएस 2017 वाली जो वैकेंसी है वो अपर पीसीएस में कर दी है। अब अपर पीसीएस का जो एग्ज़ाम होता है वो जीएस का UPSC की तरह होगा, तो लोअर पीसीएस की जो जॉब है वो एसएससी की तरह है। मतलब बहुत सारी समस्याएं हैं, पता नहीं कैसे ये सब मतलब सिस्टम को एकदम से तोड़ा मरोड़ के बर्बाद किया जा रहा है पूरी तरह से, और एस्पिरेंट के खिलाफ काम कर रहा है आयोग पूरी तरह से। कोई भी एक ऐसा स्टेप नहीं आयोग ने लिया है कि स्टूडेंट के फेवर में हो वो। और सरकार को चाहिए जितनी जल्दी से जल्दी यहाँ पे एक बहुत बड़े लेवल पे रिफॉर्म की ज़रूरत है, जितना अच्छा है वो कर दें, और स्टूडेंट भी इसीलिए मानेंगे बात कि हाँ चलो कम से कम सरकार स्टूडेंट की तो सुनती है। अब पता नहीं योगी जी क्यों नहीं सुनना है। कल वैसे उम्मीद है कि जो हमारे प्रतिनिधि हैं वो सीएम से मिलेंगे, सीएम साहब से, और कल फाइनली कम से कम ये पोस्टपोन होगा, और उसके बाद फिर शायद अगर कुछ कमेटी वमेटी बना दिया है तो बहुत ही अच्छा होगा।